हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, अभी तक आपने एक्सेल के अंदर फ़िल्टर के बारे में तो सुना ही होगा, फ़िल्टर का उपयोग भी करते होंगे, लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा कि Advanced filter क्या होता है। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, मैंने एक्सेल में ये शीट बना रखी है। अक्सर लोग फ़िल्टर लगाने के लिए इस जहाँ भी फ़िल्टर लगाना होता है उस कॉलम को सिलेक्ट करते हैं और ये देखिए फ़िल्टर का ऑप्शन है, फिर उसके ऊपर क्लिक करते हैं, फिर उसके बाद इसमें फ़िल्टर लग जाता है। यहाँ से किसी भी चीज़ को उन्हें फाइंड करना होता है तो बड़े आसानी से इसको यहाँ पे क्लिक करके फाइंड कर लेते हैं। ठीक है, ये तो है सिंपल तरीका फ़िल्टर करने का। लेकिन यदि आपको ये जैसे ये सभी आइटम्स की अलग अलग यहाँ पे चीज़ें फ़िल्टर करके अलग अलग शीट बनानी हो तो उसके लिए मैं किस प्रकार से करेंगे, मैं आपको Advanced filter के ज़रिए आपको बताऊँगा। Advanced filter के अंदर आपको काफ़ी चीज़ें एडवांस से मिलती हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि Advanced filter कैसे लगाते हैं। देखिए Advanced filter लगाने के लिए आप इसको पहले हटा देंगे, यहाँ से मैंने हटा दिया। अब ये मेरे पास देखिए नॉर्मल शीट है। अब Advanced filter लगाने के लिए हम क्या करेंगे, मान लीजिए ये शीट है, इसमें ये देखिए आइटम लिखे स्कैनर, कैलकुलेटर, मोबाइल। अब मुझे इसमें स्कैनर की क्वांटिटी ढूंढनी है और इसका अमाउंट ढूंढना है, तो उसके लिए मैं Advanced filter कैसे लगाऊंगा। देखिए Advanced filter लगाने के लिए सबसे पहले आप इस पूरी हेडिंग को कॉपी कर लेंगे। ये मैंने इसको यहाँ से कॉपी कर लिया और उसके बाद में यहाँ पर आप उसे पेस्ट कर देंगे। और फिर आप जिस भी आइटम को फाइंड करना चाहते हैं आप उस आइटम को कॉपी करके भी यहाँ पर पेस्ट कर लेंगे। ये मैंने इसको यहाँ पर पेस्ट कर लिया। अब यहाँ पर Advanced filter लगाना है तो आपको एडवांस के ऊपर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको डेटा में क्लिक करना है। डेटा में क्लिक करने के बाद में एडवांस पर क्लिक करना है। एडवांस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर देखिए ऑलरेडी ये देखिए पूरी टेबल सेलेक्ट हो रखी है। तो आपकी यदि टेबल सेलेक्ट नहीं है तो आप यहाँ पर पहले क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में इस टेबल को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, और एक चीज़ ये ध्यान रखिए, यहाँ पे दो ऑप्शन है, filter the list in place और कॉपी टू अनदर लोकेशन। तो आप कॉपी टू अनदर लोकेशन पर क्लिक करेंगे। फिर देखिए क्राइटेरिया रेंज में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप इस रेंज को सेलेक्ट कर लेंगे और फिर कॉपी टू में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। और आपको ये ध्यान रखना है कि कॉपी टू के बाद आप जब ये कर्सर को यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये डाटा यहाँ पर सारा स्कैनर का पेस्ट होके आ जाएगा। लेकिन यदि आप इस क्लिक को यहाँ पर कर देंगे तो ये पेस्ट होकर नहीं आएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो क्राइटेरिया रेंज है उससे अलग ही आपको कर्सर को क्लिक करना है। उसके बाद में ओके कर देना है। देखिए आपके सामने देखिए स्कैनर की क्वांटिटी निकल के आ गई है। अब इसी प्रकार मैं कैलकुलेटर की निकालता हूँ आपके सामने, तो मैं यहाँ पर कैलकुलेटर को पेस्ट कर देता हूँ। ये मैंने कंट्रोल सी और कंट्रोल वी कर दिया। उसके बाद मैं दोबारा से एडवांस में जाता हूँ। देखिए उसके बाद यहाँ पे कॉपी टू अनदर लोकेशन पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं इस टेबल को देखिए ये ऑलरेडी सेलेक्ट है और मैं क्राइटेरिया रेंज में यहाँ पर क्लिक करता हूँ और ये कैलकुलेटर वाले टेबल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर कॉपी टू में मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और इसको थोड़ा नीचे मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया और ओके करेंगे। अब देखिए कैलकुलेटर की क्वांटिटी निकल के आ गई। इसी प्रकार मैं मोबाइल की क्वांटिटी निकालता हूँ। मैं यहाँ पर मोबाइल को रखता हूँ, कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद में एडवांस पर क्लिक करते हैं और कॉपी टू अनदर लोकेशन और लिस्ट रेंज में ये ऑलरेडी लिस्ट देखिए सिलेक्शन में है। फिर क्राइटेरिया रेंज में क्लिक करते हैं और इसको यहाँ से हटा देते हैं और इस टेबल को सिलेक्ट कर लेते हैं और कॉपी टू में इसको हटाते हैं यहाँ से और यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं और ओके कर देते हैं। देखिए मोबाइल की निकल के आ गई। ऐसे ही हम चेयर की निकालेंगे तो मैं चेयर को पहले यहाँ पर कॉपी करके पेस्ट कर लेता हूँ और एडवांस में जाते हैं और कॉपी टू अनदर लोकेशन करते हैं। क्राइटेरिया लिस्ट रेंज के अंदर देखिए ऑलरेडी लिस्ट सिलेक्शन में है और क्राइटेरिया रेंज में मैं क्लिक करता हूँ और मैं दोबारा से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और कॉपी टू में क्लिक करते हैं और इसको हटा देते हैं और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और ओके कर देता हूँ। देखिए चेयर की निकल के आ गई। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने सभी आइटम्स की अलग अलग डिटेल बना सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाएं जिससे आने वाली वीडियो आपके पास में सबसे पहले पहुंच जाए और आप वीडियो को देख सकें। ठीक है दोस्तों, अब आपको नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।